नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल में फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं। अगर आप भी जयप्रकाश नारायण यूनिवर्सिटी के माध्यम से ग्रेजुएशन में एडमिशन लेना चाहते हैं, जैसे कि बीए करना चाहते हैं, बीएससी करना चाहते हैं या फिर बीकॉम करना चाहते हैं, तो आपके लिए जो है बहुत ही बढ़िया गुड न्यूज़ है, क्योंकि जेपी यूनिवर्सिटी के माध्यम से इसका जो रजिस्ट्रेशन है शुरू कर दिया गया है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको जो है फॉर्म फिल करके दिखाएंगे कि अगर आपको भी जयप्रकाश यूनिवर्सिटी के माध्यम से एडमिशन लेना है तो किस तरह से फॉर्म को फिल करेंगे और कितना आपको पेमेंट करना है, सभी जानकारी जो इस वीडियो में क्लियर करके बताएंगे। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखें और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपको EazytoNet dot com पे आना है। इसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर आप चाहें तो गूगल में सर्च करके आ सकते हैं। यहाँ पे आने के बाद ऊपर ही देखेंगे तो जयप्रकाश नारायण यूनिवर्सिटी का जो लिंक है यहाँ पे ग्रेजुएशन में एडमिशन लेने के लिए एक्टिव हो गया है, या फिर आप यहाँ से भी सर्च कर सकते हैं। तो क्लिक करेंगे तो इसमें जो है सभी जानकारी आपको मिल जाएगा। ठीक है, 2023 से लेकर 27 तक जो है आपका सेशन यहाँ पे होने वाला है। हालांकि 3 साल में ही आपको जो ग्रेजुएशन का उपाधि आपको मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पे कल से ही बोला गया था शुरू करने के लिए, लेकिन आज से जो है फॉर्म यहाँ पे शुरू हुआ है। ठीक है, 300 रुपये जो है पेमेंट आपको करना होगा और इसके लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लाएंगे इसकी भी जानकारी हमने यहाँ पे दिया हुआ है। ठीक है, नीचे आएंगे तो यहाँ पे जो है डायरेक्ट आप यहाँ से अप्लाई ऑनलाइन के ऑप्शन पर क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। बट मैं आपको ऑफिशियल website पर सजेस्ट करना चाहूँगा कि यहाँ पे आप जाकर फॉर्म को फिल करें। तो ऑफिशियल website के सामने क्लिक here के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो जयप्रकाश विश्वविद्यालय छपरा में बी ए, बी एस सी और बी कॉम के लिए जो यहाँ पे फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो गया है। ठीक है, लिंक के आएंगे तो यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा, click here to register and apply UG admission application form 2023 से लेकर 27। ठीक है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो सबसे पहले जो है अपना अकाउंट यहाँ पे क्रिएट करना होगा। तो जिनके भी नाम से आप फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो उनका नाम लिखेंगे। यहाँ पे एक यूज़र नेम आपको लिखना है। यूज़र नेम में कुछ भी आप लिख सकते हैं, जिनके नाम से फॉर्म फिल कर रहे हैं उनका नाम लिख कर 1 2 3 वगैरह वगैरह डाल सकते हैं, वो आपका यूज़र नेम हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे एक ईमेल आईडी देना है। ईमेल आईडी जो है पूरी तरह से सही देना है और ईमेल आईडी पे ही आपका जो है सारा चीज़ जाएगा, वहाँ से वेरिफिकेशन होगा, फिर आप पासवर्ड वहाँ से जनरेट करेंगे। तो ईमेल आईडी जो है पूरी सही ढंग से देना है। ठीक है, तो ईमेल आईडी यहाँ पे डालेंगे, उस ईमेल आईडी को फिर कंफर्म करके यहाँ पे डाल देंगे, एक मोबाइल नंबर यहाँ पे डालेंगे और उसके बाद यहाँ पे जो भी आपको कैप्चा नज़र आ रहा है तो इस कैप्चा को यहाँ पे फिल करना है और क्रिएट न्यू अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो अब यहाँ पे आपने जो भी मेल आईडी दिया हुआ है उस पे जो है एक मेल गया होगा, वहाँ से आपको जो है वेरिफिकेशन करके अपना जो पासवर्ड है उसको यहाँ पे क्रिएट करना होगा। तो चलिए मैं मेल को ओपन कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पे मैं मेल को ओपन करके यहाँ पे रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जयप्रकाश के द्वारा जो यहाँ पे मेल आ चुका है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक लिंक मिलेगा। ठीक है, तो इस लिंक पे आपको क्लिक करना होगा। आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना है कि सबसे पहले अपना जो एक पासवर्ड बना लेना है। तो पासवर्ड में यहाँ पे पासवर्ड जो भी आप बनाना चाहते हैं, एक्स वाई जेड जो भी आप लिखना चाहते हैं, अपना नाम लिखकर उसी पासवर्ड को यहाँ पे कंफर्म करना है और उसके बाद यहाँ पे सेव के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही सेव के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो पासवर्ड है यहाँ पे सेव हो जाएगा। उस यूजर आईडी और पासवर्ड को आपको लिख कर रख लेना है क्योंकि फ्यूचर में उसका हमेशा काम लगेगा। अब यहाँ पे नोटिफिकेशन के नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे click here to apply UG C B C S admission application form 2023-27, ठीक है। तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण जानकारी दिया गया है जिसको आपको पढ़ना है। आप पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं। इसमें जो है कम से कम पाँच कॉलेज का जो है विकल्प आपको देना होता है और हिंदी इंग्लिश में जो है सिग्नेचर आपको अपलोड करना होता है। तीन सौ रुपया प्लस जो भी सेवा शुल्क है आपको यहाँ पे भुगतान करना होगा, ये चीज़ यहाँ पे बोला गया है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपको एग्री करना है और क्रिएट एप्लीकेशन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो अब यहाँ पे अपना जो है पूरा पर्सनल डिटेल्स डालना है, जैसे कि जिस भी स्टूडेंट का फॉर्म फिल कर रहे हैं उनका नाम क्या है, पूरा जो है कैपिटल लेटर में आपको लिखना है। उसके बाद मदर का, फादर का नाम, डेट ऑफ बर्थ जो है मैट्रिक के सर्टिफिकेट के अनुसार यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपने बता देना है कि आप इंडियंस है कि क्या है, तो उसके हिसाब से यहाँ पे इंडियंस आप ही सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद जेंडर में बताएंगे कि आप मेल हैं कि फीमेल हैं, तो अपने हिसाब से बताएंगे। उसके बाद अपना धर्म बता देंगे। यहाँ पे जो है ब्लड ग्रुप भी आपको देना पड़ेगा, ठीक है। तो ब्लड ग्रुप अपना चेक करवा लीजिएगा, इजीली तीस से चालीस रुपये में जाएंगे पैथोलॉजी पे तो आपका चेक हो जाता है। तो वहाँ से अपना जो ब्लड ग्रुप है आपको बताना है कि आपका ब्लड ग्रुप क्या है, क्योंकि ये भी मैंडेटरी है। यहाँ पे देख सकते हैं, इसको स्किप आप नहीं कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आधार नंबर भी आपको देना मैंडेटरी है, आधार नंबर देंगे, देन अपना मोबाइल नंबर देना चाहते हैं दे सकते हैं। उसके बाद जिनका फॉर्म फिल कर रहे हैं उनका शादी हुआ है कि नहीं हुआ आपको बताना है। उसके बाद एडमिशन के लिए और भी कोई जानकारी आप देना चाहती हैं तो यहाँ पे दे सकते हैं, बस उसको छोड़ सकते हैं, कोई मतलब नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आपको कैटेगरी बताना होगा कि आप जो है कौन से कैटेगरी से आते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। अगर आप रिजर्वेशन कैटेगरी से आते हैं तो आपको जो है यहाँ पे जो रिजर्व कैटेगरी सर्टिफिकेट है यानी कि आपका जाति प्रमाण पत्र है वो आपको देना पड़ेगा। जनरल का नहीं लगेगा, यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। ई डब्ल्यू एस है तो ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट आपको देना होगा। और यहाँ पे शेड्यूल्ड से हैं या फिर जो भी हैं तो आप अपने हिसाब देखेंगे, केवल जनरल का जो है नहीं देना पड़ेगा, बाकी जितने भी लोग हैं उनको जो है यहाँ पे जो है उसको अपलोड भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे आपको अपलोड करना होगा। इसका जो फाइल साइज रहेगा दो एम बी से कम रहेगा, J P G, P N G, P D F कुछ में भी होगा, ये अपलोड हो जाएगा। तो इस पर क्या करना है, चूज करना है और चूज करने के बाद यहाँ से इसको सेलेक्ट करना है, अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करना है, तो आपका जो फाइल है इस तरह से अपलोड हो जाएगा। उसके बाद अगर आप फिजिकली डिसेबल है तो यस करेंगे, नहीं है तो नो करेंगे। अब यहाँ पे अपना जो है पूरा एड्रेस यहाँ पे लिखना है, ठीक है। जैसे कि आपका जो परमानेंट एड्रेस है, आपका कॉलोनी क्या है, विलेज क्या है, डिस्ट्रिक्ट क्या है, पिन कोड क्या है, राज्य यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है।
अगर आपका क्रॉसपोंडेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप यहाँ पे टिक कर देंगे तो दोनों यहाँ पे सेम हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपने इंटरमीडिएट कहाँ से पास आउट वगैरह वगैरह किया हुआ है उसका आपको जानकारी देना होगा कि इंटर आपने कहाँ से पास किया हुआ है, कौन से बोर्ड से, वहाँ से पास किया हुआ है, बिहार बोर्ड से, तो यहाँ पे उसको लिख देंगे कि इस तरह से आप टाइप कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपने कब पास किया हुआ है इंटरमीडिएट वो बताना है कि 2023 में पास किए हैं कि 22 में पास किए हुए हैं, जो भी आपका कंडीशन होगा सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद पूछ रहा है कि क्या आप कंपार्टमेंटल से या फिर एनुअल से पास किए हुए हैं, तो जिससे भी आप पास किए हुए हैं उसको बताएंगे। उसके बाद आपका जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर है जो कि आपके इंटर के मार्कशीट पे होगा, मार्कशीट तो आपको मिल ही गया होगा, उस पर रजिस्ट्रेशन नंबर जो भी दिया गया है उसको भरना है। उसके बाद रोल कोड, रोल नंबर को भरना है और मार्कशीट नंबर भी आपको मिलता है, तो मार्कशीट नंबर आपको मार्कशीट मिला होगा उसके ऊपर रहता है, तो उस मार्कशीट नंबर को डालेंगे और मार्कशीट को यहाँ अपलोड भी करना है। उसका साइज भी दो एम बी से कम रहना चाहिए, J P G, P N G, P D F format में रहेगा। यहाँ से अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, पहले चूज कर लेंगे, उसके बाद यहाँ पे अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो मार्कशीट है इस तरह से अपलोड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जो इंटरमीडिएट का डिटेल्स है आपको देना होगा कि details of school college from where the applicant has pass the intermediate examination, यानी कि आपने जो है कौन से कॉलेज से पढ़ के इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन पास किया हुआ है उस कॉलेज का पूरा आपको नाम यहाँ पे लिखना होगा। कॉलेज का जो पूरा पता है ना उसको भी आपको यहाँ पे देना पड़ेगा, जो है कहाँ से पास आउट किया हुआ है। उसके बाद उसमें एडमिशन आपने कब लिया था, जैसे कि मान लीजिए अगर आप आ, मैं दो साल पहले एडमिशन लिए होंगे तो 2023 में पास किए हुए हैं, तो उसके हिसाब से आप देख लेंगे कि यहाँ पे 2021 में आपने एडमिशन लिया होगा, तो इस तरह से बताना होगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए डॉक्यूमेंट्स में आपको जो है फ़ोटो अपलोड करना है, फ़ोटो का भी साइज वही सेम बोला गया है, ठीक है। तो फ़ोटो यहाँ पे चूज करना है, जहाँ भी आपका फ़ोटो है वहाँ से आप फ़ोटो यहाँ पे अपलोड कर लेंगे, ठीक है। इस तरह से फ़ोटो अपलोड करेंगे, अपलोड के बटन पर क्लिक करेंगे, फ़ोटो अपलोड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे इंग्लिश में सिग्नेचर आपको अपलोड करना है इस तरह से, और उसके बाद यहाँ पे हिंदी में आपको अपलोड कर देना है। मैं आपको एग्जांपल के तौर पे दिखा रहा हूँ। और उसके बाद आपको जो है यहाँ पे शपथ लेना है, ठीक है, इसको टिक करना है और सेव एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपके सामने जो है कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा, जहाँ पे आपने 500 नंबर में से कितना नंबर लेकर आए हुए हैं उसको यहाँ पे लिखना होगा। ऑटोमेटिक आपका परसेंटेज यहाँ पे ले लेगा और क्लास भी आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे कौन से क्लास से पास किए हैं, फर्स्ट सेकेंड या थर्ड क्लास से हैं। उसके बाद यहाँ पे इंटरमीडिएट में आपका जो है कौन सा स्ट्रीम था, मतलब कि साइंस, आर्ट्स या फिर कॉमर्स था, उसको बताना है, ठीक है। उसके हिसाब से ही आप यहाँ पे सेट कर पाएंगे कि आपको जो है आगे क्या करना है क्या नहीं करना है। तो इसके हिसाब से आप यहाँ पे सेट करेंगे। अगर साइंस से आप थे तो साइंस सेलेक्ट करेंगे, आर्ट्स हैं तो कम आर्ट्स से सेलेक्ट करेंगे, कॉमर्स है तो कॉमर्स सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आर्ट्स ही सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए आप इंटरमीडिएट का जो भी कंपलसरी सब्जेक्ट है उसको आपको यहाँ पे देना होगा। तो यहाँ पे आप उसको सिलेक्ट करेंगे कि एन आर बी प्लस आपने एम बी लिया हुआ है या फिर M B plus N R B और साथ में हिंदी इंग्लिश वगैरह वगैरह लिया हुआ है, तो आप जो भी लिए हैं उसको सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सब्जेक्ट का जो है नेम आपको लिखना होगा, ठीक है। तो मान लीजिए आपने एन आर बी हिंदी तो इंग्लिश हिंदी हिंदी इंग्लिश आपने लिया होगा, जैसे कि हिंदी यहाँ पे करेंगे और यहाँ पे इंग्लिश करेंगे, ठीक है। और सौ में से आप कितना नंबर लेकर आए हुए हैं आपको बताना होगा वहाँ पे, तो आप देख लेंगे और अपने हिसाब से वहाँ पे बता देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लैंग्वेज और लिटरेचर में आप कौन सा लैंग्वेज जो है लिए हुए हैं, तो यहाँ पे हिंदी आप लिए होंगे तो हिंदी, इंग्लिश लिए हों तो इंग्लिश अपने हिसाब से यहाँ पे डालेंगे। उसमें हिंदी में सौ नंबर से आप कितना नंबर लेकर आए हुए हैं वो आपको यहाँ पे बताना होगा, ठीक है। तो इस तरह से जो है इसको आपको भरना होगा। आप इंटरमीडिएट का एक बार देखिएगा ना मार्कशीट, तो आपको समझ में आएगा, उसके हिसाब से ही आपको जानकारी यहाँ पे भरना है। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको जो है ऑप्शन सब्जेक्ट में देना होगा, जैसे कि यहाँ पे economics, geography, history, home science, political science आपने क्या लिया हुआ है इंटरमीडिएट में उसको आपको बताना होगा। तो जैसे कि मान लीजिए आप यहाँ पे जियोग्राफी लिए हैं तो जियोग्राफी सेलेक्ट करेंगे, तो जियोग्राफी में आपने जो है कितना नंबर लेकर आए हुए हैं उसको बताना होगा इस तरह से, ठीक है। उसके बाद आपका और भी कोई होम साइंस होगा तो होम साइंस में आपने क्या कितना नंबर लाए हैं उसको आपको बताना होगा। जो भी आपका यहाँ पे सब्जेक्ट होगा ना उसको आपको सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद यहाँ पे और भी आप सेलेक्ट कर लेंगे अपने अकॉर्डिंग। उसके बाद कोई एडिशनल सब्जेक्ट्स आपने अतिरिक्त में लिया हुआ है, जैसे कि इकोनॉमिक्स, हिस्ट्री वगैरह वगैरह जो भी है तो दे सकते हैं, बट ऑप्शनल इसको छोड़ भी सकते हैं। अगर आप लिए हैं तो सिलेक्ट करके उसमें कितने नंबर लाए हुए हैं उसको भी बता दीजिएगा, क्योंकि मेरिट जब बनेगा ना तो उस समय उसके हिसाब से ही मेरिट बनाया जाएगा, ठीक है। तीन बातों का ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे सभी चीज़ जो है इंटरमीडिएट के हिसाब से आपको डालना है। उसके बाद यहाँ पे सब्जेक्ट एंड कॉलेज का जो है प्रीफरेंस आपको यहाँ पे देना होगा। तो देखिए संकाय में आप देखेंगे तो यहाँ पे commerce, humanities, science, social science यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो मान लीजिए अगर आप यहाँ पे आर्ट्स लेना चाहते हैं तो यहाँ पे ह्यूमैनिटी ही सिलेक्ट करेंगे तो इसमें आपको हिंदी मिलेगा, ठीक है, प्रतिष्ठा का विषय हिंदी मिलेगा। और उसके बाद आप जो यहाँ पे प्रीफरेंस अपना दे सकते हैं कॉलेज का, ठीक है। तो इस तरह से आप देंगे। अगर आप कॉमर्स लेना चाहते हैं तो कॉमर्स सेलेक्ट करेंगे, आप सोशल साइंस लेना चाहते हैं तो सोशल साइंस सेलेक्ट करेंगे, तो इसमें economics, geography, home science, political science वगैरह वगैरह आपका जो ऑनर्स है ना यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। उस तरह से आप यहाँ पे साइंस सेलेक्ट करेंगे तो इसमें आपको देखेंगे तो बोटनी, केमिस्ट्री, यहाँ पे और भी फिजिक्स, जूलॉजी, मैथमेटिक्स आप करना चाहते हैं ऑनर्स तो कर सकते हैं, बट बोल रहा है कि और इंटरमीडिएट जो है फैकल्टी ह्यूमैनिटी है तो आप जो है यहाँ पे सोशल साइंस में ह्यूमैनिटी ही सिलेक्ट कर सकते हैं, आप यहाँ पे साइंस से नहीं कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको सिलेक्ट करना है, तो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा आप क्या करना चाहते हैं, कौन से सब्जेक्ट आप रखना चाहते हैं प्रतिष्ठा विषय में यानी कि ऑनर्स में, उसके हिसाब से आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कॉलेज का जो है प्रीफरेंस आपको देना होगा, पांच कॉलेज का यहाँ पे प्रीफरेंस देना होगा। तो यहाँ पे कॉलेज का प्रीफरेंस आप देंगे जो भी आपके नियरेस्ट में होगा, जो कि सबसे पहले आप चाहते हैं कि उसमें एडमिशन हो जाए, उस कॉलेज को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे सेकेंड कॉलेज को आप सेलेक्ट करेंगे, जो भी वहाँ पे आपका कॉलेज है ठीक है। तो इस तरह से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद थर्ड कॉलेज का जो है सिलेक्शन आपको करना होगा। आपके आसपास में जो भी मतलब कॉलेज होगा ना उसको ही आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है, क्योंकि आपका जो है इसमें एडमिशन हो जाए। उसके बाद यहाँ पे फोर्थ कॉलेज का भी इस तरह से चुनाव करना है और उसके बाद फिफ्थ का भी कर लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे चुनाव करने के बाद एक बार आपको देख लेना है, फिर से यहाँ पे समझ लेना है, ठीक है। फिर से मैं समझा देता हूँ, एक बार समझ लीजिएगा। यहाँ पे देखिए आपका N R B plus M B है पचास पचास नंबर का, जैसे कि आपने डेढ़ सौ नंबर का इंग्लिश लिया हुआ है और पचास नंबर का हिंदी लिया हुआ है, तो यहाँ पे N R B plus M B select करना पड़ेगा। या फिर आपने डेढ़ सौ नंबर का हिंदी लिया हुआ है और पचास नंबर का इंग्लिश लिया हुआ है, तो उसके हिसाब से आप बताएंगे। तो N R B plus N B यानी कि एन आर बी पचास और हिंदी एम बी पचास, तो हिंदी इंग्लिश पचास पचास नंबर का आपका होगा। तो इसमें हिंदी इंग्लिश लिखेंगे और कितना नंबर आप लेकर आए हुए हैं उसको यहाँ पे बताएंगे, ठीक है। और यहाँ पे लैंग्वेज लिटरेचर में आपने क्या लिया हुआ है, अगर आपका डेढ़ सौ नंबर का इंग्लिश होगा तो आप यहाँ पे इंग्लिश सेलेक्ट करेंगे और डेढ़ सौ नंबर का हिंदी होगा तो आप यहाँ पे हिंदी सेलेक्ट करेंगे और हिंदी में कितना लेकर आए हुए हैं उसको आपको बताना होगा। यहाँ पे हिंदी इंग्लिश अगर आपने N R B plus M B select किया हुआ है तो हिंदी इंग्लिश में कितना नंबर आया हुआ है ना उसको यहाँ पर जोड़ कर आपको लिखना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपका जो भी ऑप्शनल सब्जेक्ट है, जैसे कि यहाँ पे जो भी आपने किया हुआ है उस सब्जेक्ट में आप कितना लेकर आए हुए हैं उसको यहाँ पे बताना होगा। और उसके बाद यहाँ पे कॉलेज का प्रेफरेंस और आपने जो संकाय है, जैसे कि मान लीजिए जिससे भी आप ऑनर्स करना चाहते हैं उसको यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ पे सभी कॉलेज का प्रेफरेंस देंगे, देन यहाँ पे शपथ लेंगे और उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे तो अब जो है तीन सौ रुपये का पेमेंट करने के लिए बोला जाएगा। तो प्रोसीड टू पेमेंट का ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आप पेमेंट कर पाएंगे। पेमेंट आप credit card, debit card, net banking, UPI से भी आप पेमेंट यहाँ पे कर सकते हैं। बढ़िया पेमेंट फैसिलिटी आपको मिल रहा है। यहाँ पे लास्ट में केवल आपको पेमेंट करना है ना, तो आपका एप्लीकेशन जो है कंप्लीट हो जाएगा। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने आपको क्लियर करके बता दिया कि अगर आप भी जयप्रकाश विश्वविद्यालय के माध्यम से बी ए, बी एस सी या फिर बी कॉम करना चाहते हैं, मीन्स ग्रेजुएशन करना चाहते हैं, तो आप किस तरह से उसके लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने के बाद जो भी आपने कॉलेज का प्रेफरेंस दिया हुआ है उसमें किसी एक, एक कॉलेज में जो है आपका मेरिट बन जाएगा और उस कॉलेज में आपको जाकर जो है मैनुअली यहाँ पे एडमिशन करवाना होगा। तो उसके रिगार्डिंग भी समय समय पर आपको अपडेट हम देते रहेंगे। फिलहाल इस तरह से फॉर्म को आप फिल कर सकते हैं।